हेलो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Krebs cycle के बारे में। इससे प्रीवियस वीडियोस में हमने लिंक रिएक्शन और ग्लाइकोलाइसिस पढ़ लिया है। लिंक रिएक्शन के अंत में हमारे पास में बचा था Acetyl-CoA, तो अब वो कौन सी प्रोसेस करता है और फाइनली क्या-क्या प्रोडक्ट्स बनते हैं, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं कि क्या अभी तक हुआ है। तो आपने नोटिस किया है कि भाई हमने साइटोप्लाज्म में ग्लाइकोलाइसिस पढ़ा जिससे पायरुवेट बना। ये पायरुवेट मूव करता है mitochondria के मैट्रिक्स में, वहां पे उसका ऑक्सीडेशन होता है और Acetyl-CoA का फॉर्मेशन होता है। अब ये acetyl-CoA citric acid cycle में इन्वॉल्व होगा और NADH, FADH जैसे कंपाउंड बनाएगा जो कि आगे चलकर ETS में इन्वॉल्व होकर ATP बनाएंगे। तो ETS से बनने वाले ATPs को हम बोलते हैं ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, इस प्रोसेस को। और जो डायरेक्ट रिएक्शन में ATP बनते हैं उन्हें बोलते हैं सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन यानी SLP। तो ये एक बेसिक थीम है पूरे चैप्टर की जो कि हमें पढ़नी होती है। बात करते हैं Krebs cycle की, तो इसकी डिस्कवरी करी थी एक साइंटिस्ट जिनका नाम है हेंस Krebs. TCA cycle भी बोलते हैं। TCA cycle, TCA की फुल फॉर्म है कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। ये नाम क्यों रखा गया ये भी हम देखेंगे आगे। एक और नाम है इनका citric acid cycle, क्योंकि citric acid जो होता है इसमें फर्स्ट प्रोडक्ट होता है, ये भी हम इसमें देखेंगे। अगर लोकेशन की बात करूं कि ये रिएक्शन होती कहां पे है, तो सारी रिएक्शंस Krebs cycle की मैट्रिक्स में होती है, बस एक को छोड़कर। वो एक कौन सी हम आगे देखेंगे अभी। तो लोकेशन जो है वैसे आप मान सकते हो कि मैट्रिक्स ऑफ mitochondria. ओके, तो रिएक्शन शुरू करते हैं। सबसे पहले मेरे पास में है Acetyl-CoA जो कि एक दो कार्बन का कंपाउंड है। Krebs cycle का जो फर्स्ट मेंबर होता है वो होता है ऑक्सैलोएसिटिक एसिड, जो कि एक का-, चार कार्बन का कंपाउंड है। ऑक्सैलोएसिटिक एसिड और Acetyl-CoA आपस में एक दूसरे के साथ रिएक्शन करते हैं। साथ में यहाँ पे वाटर जो है वो ऐड होता है। जो एंजाइम इस रिएक्शन को करवाता है वो है citrate synthase. वाटर ऐड हुआ, Acetyl-CoA ने ऑक्सैलोएसिटिक एसिड के साथ में रिएक्शन करी और जो को ए यानी को एंजाइम ए है ये यहां से रिमूव हुआ और फाइनली जो प्रोडक्ट है वो बनता है फर्स्ट प्रोडक्ट जो कि है Citrate या फिर citric acid. Oxaloacetic acid इसका फर्स्ट मेंबर होता है।
और Citrate जो है वो फर्स्ट प्रोडक्ट होता है Krebs cycle का। Citrate के बाद में एक स्टेप है जिसके अंदर ये जो मॉलिक्यूल है Citrate का, जो कि छह कार्बन का है, वो कन्वर्ट होता है सिस अकोनिटेट में, और इसके बाद ये कन्वर्ट होता है Isocitrate में। तो एनसीईआरटी कुछ ऐसे लिखती है कि Citrate जो है वो अपने आइसोमर में कन्वर्ट होता है जो कि Isocitrate है, बट उसके बीच में एक स्टेप और आता है सिस अकोनिटेट वाला, तो वो भी हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। ओके, Isocitrate से बाद में बनता है ऑक्सैलो, ऑक्सैलो Succinate, ये भी एक छह कार्बन का कंपाउंड है। और Isocitrate से जब ऑक्सैलो Succinate बनता है तो यहां पे फॉर्मेशन होता है NADH2 का, या NADH आप बोल लें, किससे, NAD positive से। तो यहाँ पे हमारे पास में पहला NADH2 का मॉलिक्यूल जो है वो फॉर्म हुआ है। ऑक्सैलो Succinate से बनता है अल्फा कीटो ग्लूटारिक एसिड, और ये एक पांच कार्बन का कंपाउंड है। तो एक छह कार्बन के कंपाउंड से पांच कार्बन का कंपाउंड बना है, तो यहां पे रिमूवल हुआ है CO2 का। अच्छा, अगर रिमूवल होता है CO2 का तो हम रिएक्शन का नाम बोलते हैं डीकार्बोक्सिलेशन। तो ये जो रिएक्शन है ये है डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन। एक CO2 जो है वो रिमूव हो गया है। Acetyl-CoA में दो कार्बन है तो दो CO2 हमें फाइनली रिमूव करवाने हैं, हमारा टारगेट है। अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड जो कि एक पांच कार्बन का कंपाउंड है, ये इकलौता कंपाउंड है इस पूरी रिएक्शन में जो कि पांच कार्बन का है। इसके बाद में ये कन्वर्ट होता है Succinyl-CoA में। यहां पे एंजाइम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जो एंजाइम यहां पे इन्वॉल्व होता है वो है कीटोग्लूटारिक dehydrogenase. इसके पास में वैसे ही मेटल आयंस वगैरह होते हैं, कोएंजाइम ए है, टीपीपी है, NAD positive है, जो कि पायरुवेट dehydrogenase कॉम्प्लेक्स के पास होते हैं। तो ये सिमिलर सी रिएक्शन है, जो लिंक रिएक्शन है और अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड से Succinyl-CoA बनना सिमिलर टाइप ऑफ रिएक्शन है। इसमें भी रिमूवल होता है CO2 का और यहाँ पे डिहाइड्रोजनेज नाम है तो मतलब डिहाइड्रोजनेशन होगा। डिहाइड्रोजनेशन का मतलब हाइड्रोजन का रिमूवल। तो अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड से हाइड्रोजन रिमूव होंगे और रिमूव जब होंगे तो वो किसके जाके चिपकेंगे, एन ए डी पॉजिटिव के जाके चिपकेंगे और NADH2 का क्या करेंगे, फॉर्मेशन करेंगे। अब यहाँ पे CO2 भी रिमूव हो रही है और NADH का फॉर्मेशन हो रहा है। तो NADH का फॉर्मेशन तो कहलाता है भाई डिहाइड्रोजने-, डिहाइड्रोजनेशन। एक और शब्द हम इसके लिए यूज कर सकते हैं वो है ऑक्सीडेशन, क्योंकि अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड से हाइड्रोजन रिमूव हुए हैं तो उसका ऑक्सीडेशन हुआ है, साथ में यहाँ पे CO2 भी रिमूव हुई है। तो इस स्टेप को हम स्पेसिफिकली एक नाम देते हैं और वो नाम है ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। तो ये सवाल आ सकता है कि कौन सा स्टेप ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन वाला होता है Krebs cycle के अंदर। अब Succinyl-CoA एक CO2 और रिमूव होने की वजह से चार कार्बन का कंपाउंड होता है। Succinyl-CoA से बनता है Succinate, और इस प्रोसेस में भी जीडीपी से जीटीपी का मॉलिक्यूल बनता है। अब ये जीटीपी क्या होता है, जैसे एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है वैसे ही ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट एक कंपाउंड होता है। अब यहाँ पे ATP क्यों नहीं बना, <clears throat> क्योंकि Succinyl-CoA से Succinate वाली जो ये रिएक्शन है ये इतनी ज्यादा एनर्जी नहीं दे पाती कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बनाया जा सके। ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट बन जाता है क्योंकि इसके फॉस्फेट के बॉन्ड में कम एनर्जी रिक्वायर्ड होती है बनाने के लिए। बट जीटीपी से जब ये दोबारा जीडीपी कन्वर्ट होगा तब इस रिएक्शन के दौरान ATP का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। तो एनसीईआरटी लिखती है कि यहाँ पे कपल्ड रिएक्शन चलती है। कपल्ड रिएक्शन का मतलब पहले जीटीपी का बनना और फिर ATP का बनना, तो दो रिएक्शन हो गई हैं। और Succinate बना Succinyl-CoA से, और यहाँ पे को एंजाइम ए जो है उसका क्या हुआ, रिमूवल हुआ। Succinate से आगे बनता है Fumarate. अब ये वो स्टेप है जो कि मैट्रिक्स में नहीं होता, क्योंकि मैट्रिक्स में इसका एंजाइम मौजूद नहीं होता। तो ये कहां होता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जहां पर एनसीईआरटी ने दे रखा है वहां पे कॉम्प्लेक्स नंबर सेकंड, उसका नाम मैं बताता हूं आपको, उसका नाम है सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेज। सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेज, और उसमें Succinate से Fumarate बनता हुआ दिखा रखा है।
अब जब Succinate से Fumarate बनता है तो सक्सीनिक डिहाइड्रोजिनेज के पास में एफ ए डी पॉजिटिव एक मॉलिक्यूल होता है और Succinate से हाइड्रोजन उठाकर एफ ए डी पॉजिटिव पे चिपका देता है और बना देता है FADH2। ये काम कर कौन रहा है? ये काम कर रहा है ये एंजाइम जिसका नाम है सक्सीनिक डिहाइड्रोजिनेज। तो Succinate से Fumarate कहां बनता है? ये है इनर मेम्ब्रेन या इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में। तो ये वो स्टेप है जो कि मैट्रिक्स में नहीं होता। Fumarate से आगे चलकर बनता है Malate या फिर मैलिक एसिड, और Malate से आगे चलकर बनता है Oxaloacetate. हमने Oxaloacetate से हमारे सिलेबस में एक जगह पर Malate बनाया था, मतलब ये जो रिएक्शन Krebs cycle में ये जो चल रही है इससे जस्ट अपोजिट। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि हमने कहां पर ये रिएक्शन पढ़ी है। अच्छा, जब Malate से ऑक्सैलो Succinate बन, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनता है सॉरी, तब यहां पे भी फॉर्मेशन होता है NADH2 का NAD पॉजिटिव मॉलिक्यूल से। तो टोटल अगर मैं देखूं कि मेरे पास में कितने एनर्जी वाले कंपाउंड बने हैं, तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा कि भाई मेरे पास सबसे पहले तो NADH2 यहां पे इस स्टेप में बना, फिर NADH2 इस स्टेप में बना, फिर ATP बना इस स्टेप में। वैसे तो जीटीपी बनता है लेकिन अल्टीमेटली तो ATP बनता है। उसके बाद में FADH2 बना यहाँ पे और NADH2 जो है वो यहाँ पे बना। CO2 कौन कौन से स्टेप में रिमूव हुई है? तो CO2 जो रिमूव हुई है वो एक इस वाले स्टेप में और एक इस वाले स्टेप में। और एनसीईआरटी बोलती भी है कि भाई सक्सेसिव डीकार्बोक्सिलेशन होता है, that means कि एक के बाद एक डीकार्बोक्सिलेशन देखने को मिलता है। तो आप याद करने का सिंपल तरीका है कि अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड से पहले और बाद में CO2 का रिमूवल हुआ है। FADH2 के ऊपर काफी बार सवाल आता है, तो Succinate से Fumarate के कन्वर्जन में FADH2 का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। NADH आप सीधे याद कर सकते हो कि भाई ऑक्सैलो वर्ड जहां पे भी आया उससे पहले NADH का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। जैसे ऑक्सैलो यहाँ पे आया, इससे पहले NADH का फॉर्मेशन, ऑक्सैलो यहाँ पे आया, इससे पहले NADH का फॉर्मेशन। और अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड तो आपको वैसे जनरल याद ही रखनी है Succinyl-CoA के कन्वर्जन, क्योंकि इसमें जो एंजाइम है ये भी हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इस स्टेप का जो ये नाम है ये भी हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। एक बार के लिए हिसाब लगा लेते हैं कि Krebs cycle के अंत तक मुझे क्या-क्या मिल गया है, कौन-कौन से कंपाउंड मेरे पास में हैं। तो Krebs cycle को अगर मैं देखूं कि भाई ये Acetyl-CoA से अल्टीमेटली मुझे दो CO2 मिले और यहाँ पे मुझे तीन NADH2 मिले, एक FADH2 मिला और एक GTP मिला, जो कि आगे चलकर बन गया ATP। अब मेरे पास में लिंक रिएक्शन से दो Acetyl-CoA मिले थे, क्योंकि एक ग्लूकोज से मुझे दो पायरुवेट मिले और दो पायरुवेट से मुझे दो Acetyl-CoA मिले। तो मुझे अगर ग्लूकोज के हिसाब से सारा गणित लगाना है तो इसको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एक बार के लिए यहाँ पे फिर से याद कर लेते हैं कि मुझे क्या-क्या कैसे कैसे मिला है। तो ग्लूकोज से दो पायरुवेट जब बने थे तो मुझे यहाँ पे दो N A D H two का फॉर्मेशन हुआ था, मिले थे मुझे, और साथ में यहाँ पे नेट दो ATP मुझे मिले थे। वैसे चार का फॉर्मेशन होता है लेकिन नेट की बात करें तो दो ATP। पायरुवेट से Acetyl-CoA के टाइम पे यहाँ पे दो CO2 का रिमूवल, क्योंकि ये तीन कार्बन का कंपाउंड है और ये दो कार्बन का कंपाउंड है, तो दो CO2 रिमूव हुए, दो NADH2 यहाँ पे क्या हुए, फॉर्म हुए। और यहाँ पे दो Acetyl-CoA से फाइनली जब Krebs cycle चलेगी तो मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा, मुझे यहाँ पे मिलेंगे छह NADH2, क्योंकि एक से हमने अभी हिसाब लगाया है तीन, दो FADH2 और दो ATP। ये वाला ATP और ये वाला ATP, क्योंकि ये रिएक्शन में डायरेक्ट बने हैं तो इसे हम बोलेंगे सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। टोटल कितने ATP सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन है? चार ATP, ठीक है। और बाकी ये जो कंपाउंड्स हैं, जैसे कि हमारे पास में NADH2 हो गया या फिर ये वाला NADH2, FADH2, 6 NADH2, ये आगे चलकर किस में पार्टिसिपेट करेंगे? ये पार्टिसिपेट करेंगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम ETS में। और ETS में जब ये पार्टिसिपेट करेंगे तो यहाँ से मैं NADH2 जो है ETS को दूँगा और इस तरफ से मुझे क्या मिलेगा, ATP मिलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो जो होने वाली है वो फॉर श्योर ETS पे होगी। अभी के लिए आप इस रिएक्शन को पूरी अच्छी तरीके से याद कर लें। ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए क्योंकि इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं और अच्छी तरीके से इसे समझना ज़रूरी है। हर एक स्टेप को क्यों, क्या और कैसे, उसमें क्या-क्या चीज़ें हो रही है, ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। Thank you so much.